Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं BA final year English literature की पोएम जिसका नाम है अवर Casuarina tree, जो कि Toru Dutt के द्वारा लिखी गई है। सो, इस पोएम की summary according to stanza wise हमने कर ली है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इस पोएम से रिलेटेड क्वेश्चन कि क्वेश्चन क्या बनता है, write a critical appreciation on the poem Our Casuarina Tree. तो जो क्रिटिकल एप्रिसिएशन होता है उसमें हमें पोएम की सिर्फ समरी नहीं लिखनी होती है, इसके साथ ही हमें पोएम में जो भी मेन बातें होती है, राइटिंग स्टाइल कैसा है, पोएम की इंट्रोडक्शन, थीम, इस तरीके के पॉइंट्स भी बनाने होते हैं। इससे जो हमारा आंसर है वो इफेक्टिव बनता है। तो इसी के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट हम बनाएँगे इंट्रोडक्शन, जिसमें हम पोएम क्यों लिखी गई है या ये पोएम किससे रिलेट करती है उसके बारे में बताएँगे। The poem Our Casuarina Tree is one of the famous poem of Toru Dutt. कि ये जो पोएम है Casuarina tree, ये Toru Dutt की एक फेमस पोएम है। This poem is subjective in nature. ये जो पोएम है वो नेचर के बारे में बताती है। And reveal the love which Toru Dutt had for nature. And इसके साथ ही ये जो पोएम है ये बताती है Toru Dutt का नेचर के प्रति जो लव है उसके बारे में बताती है। इन दिस पोएम, इस पोएम में she describe Casuarina tree in her house in Calcutta. कि जो Toru Dutt है उन्होंने बताया है कि कलकत्ता में जहाँ पर उनका घर है उसी घर के बाहर एक गार्डन है जहाँ पर Casuarina tree लगा हुआ है। The tree is a symbol of time and eternity. और ये जो ट्री है ये प्रतीक है किसका, समय का और अटर्निटी यानी कि अमरता का। And also a remembrance of her dead brother and sister. And इसके साथ ही ये जो ट्री है वो Toru Dutt को उनके जो ब्रदर एंड सिस्टर जिनकी डेथ हो चुकी है उनकी याद दिलाता है। तो इसकी जो समरी है वो हमने डिटेल में की हुई है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, उससे क्या है कि आपकी हेल्प हो जाएगी इस क्वेश्चन को क-, अ, करने में। तो इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो बनता है subject matter of the poem, जो कि हम लास्ट में करेंगे क्योंकि वो बहुत बड़ा पॉइंट बन जाता है। तो पहले हम इसके जो नेक्स्ट पॉइंट्स हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। एंड इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है वो बनता है डिस्क्रिप्शन ऑफ नेचर, कि जो Toru Dutt है उन्होंने इस पोएम में नेचर के बारे में भी डिस्कस किया है। Like Wordsworth, Toru Dutt was a great lover of nature and mankind. कि इस पोएम के थ्रू हमें ये पता चलता है कि जिस तरीके से जो वर्ड्सवर्थ है उन्होंने भी नेचर के बारे में अपनी पोएम्स में लिखा है, तो जो Toru Dutt है वो भी क्या है कि नेचर की ग्रेट लवर है एंड इसके साथ ही मैनकाइंड की। जो वर्ड्सवर्थ है वो भी नेचर के ग्रेट लवर होते हैं। She was a worshipper of nature, कि जो Toru Dutt है वो नेचर की वर्शिपर है। द पोएम रिवील दैट, तो ये जो पोएम है वो बताती है nature of her was not something dull and dead, कि ये जो प्रकृति है वो Toru Dutt के लिए डल और डेड नहीं है, बट अ लिविंग प्रेजेंस, लेकिन क्या है ये एक जीवंत है। ये जो नेचर है वो उनके लिए क्या है, डल नहीं है, बल्कि उन्हें एक सुकून देता है।
इन दिस पोएम, इस पोएम में she display her great power to describe natural beauty in words. कि इस पोएम से हमें ये पता चलता है कि उनके पास ग्रेट पावर है, यानी कि जो Toru Dutt है उनके पास क्या है, ग्रेट पावर है, जिसके थ्रू वो ये नेचुरल ब्यूटी यानी कि ये नेचर की जो ब्यूटी है उन्हें अपनी कविता में उन्होंने बता दिया है। तो जब हम पोएम पढ़ते हैं तो उसमें नेचर की बात काफ़ी की गई है, तो उसी के बारे में ये कहा जा रहा है। The poem is sufficient to show that she will be remembrance forever. कि इस पोएम के थ्रू हमें ये पता चलता है कि जो Toru Dutt है वो हमेशा यादगार बनी रहेंगी। दैट मीन्स कि आज भी अगर हम इनकी पोएम्स पढ़ रहे हैं तो हम इन्हें याद ही कर रहे हैं, इनके बारे में डिस्कस ही कर रहे हैं। She had an innate love for nature, कि जो Toru Dutt है उनका बहुत ज़्यादा लव है नेचर, प्रकृति के प्रति। She was a very keen observe of nature. यहाँ पर जो Toru Dutt है वो बहुत ज़्यादा नेचर के साथ जुड़ी हुई है, ऑब्जर्वर बनी हुई है, यानी कि वो हमेशा प्रकृति के छोटे-छोटे जो चेंजेस हैं उन्हें रियलाइज करती हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो हम बना सकते हैं पिक्टोरिकल क्वालिटी, कि किस तरीके से जो Toru Dutt है उन्होंने इस पोएम में नेचर के बारे में बताया है, जिससे जो नेचर है वो हमें लिविंग लगने लग गया है, यानी कि इस पोएम को पढ़कर हमें ऐसा लगता है कि हम ही इस पोएम को फील कर रहे हैं। Toru Dutt has described the Casuarina tree very vividly. When we read the poem, we feel that we have been transported to her house garden. कि इसमें बताया गया है कि जो Toru Dutt है उन्होंने Casuarina tree को बहुत ही अच्छे तरीके से डिस्क्राइब किया है और जब हम इस पोएम को पढ़ते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हम खुद भी Toru Dutt के घर का जो गार्डन है वहाँ पर चले गए हैं। Where this Casuarina tree stand, जहाँ पर ये Casuarina tree लगा हुआ है। Pictorial power, this, uh, in this poem she looked like a painter. With the help of detail a painter can point a beautiful painting. तो उनकी ये जो पिक्टोरिकल पावर है उसके ही थ्रू ऐसा लगता है कि ये भी क्या है, पेंटर है। जिस तरीके से जो पेंटर है वो क्या है, पेंटिंग करता है ब्यूटीफुल थिंग्स की, उसी तरीके से जो Toru Dutt है उन्होंने अपने पिक्टोरिकल पावर यानी कि उनकी जो लिखने की कला है, जो शैली है, उसमें क्या है कि बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है कि वो एक जीवन तरीका ही बना दिया है कि हम भी क्या है कि उसी, अ, जो बैकग्राउंड है उसे क्या है, इन्वायरमेंट को फील कर रहे हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो आप बना सकते हो डिक्शन एंड इमेजनरी, कि जो ये पोइम है इसमें इमेजनरी एंड डिक्शन का यूज़ भी किया गया है। Toru Dutt poetry is character, uh, characterized by a mastery of language and meter, कि जो Toru Dutt है उनकी ये जो पोइट्री है उसकी सबसे बड़ी विशेषता है कि उन्होंने इस लैंग्वेज में क्या है, मास्टरी की हुई है, यानी कि उनका जो लिखने का तरीका है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है एंड इसके साथ ही उन्होंने छंद का यूज़ भी किया है। She has a power to recapturing life in its variety and depth, कि जो Toru Dutt है उनके पास बहुत यानी कि पावर है जो लाइफ के बारे में बता सकती है, यानी कि जो लाइफ की वैरायटीज़ हैं, अलग-अलग जो पक्ष हैं उसके बारे में, इसके साथ ही जो लाइफ की गहराई है उसे रिकैप्चर यानी कि बता सकती है।
An undercurrent of melancholy flow throughout her poems and his touch our heart कि उनका इस पोइम में क्या है कि हमें दुख भी दिखाई देता है और वो जो दुख है वो हमारे जो दिल है उसको टच कर जाता है, यानी कि छू जाता है। The simile use by her are the most suggestive apt and appropriated इसके साथ ही जो Toru Dutt हैं, उन्होंने इस पोइम में सिमिल का यूज़ भी किया है, जो कि बहुत ज़्यादा सजेस्टिव है, बहुत अच्छे तरीके से उनका यूज़ किया गया है। She has written eleven line stanza in this poem इस पोइम में जो Toru Dutt है, उन्होंने ग्यारह स्टैंजास लिखी हैं। The sorry eleven lines के स्टैंजास हैं, यानी कि हर जो स्टैंजा है उसमें इलेवन लाइन्स हैं। The rhyme scheme use by her और ये जो स्टैंजा है, एक स्टैंजा की राइम स्कीम है जो वो क्या बनती है? A B B A C D D C and triple E तो हर स्टैंजा की क्या है? यही राइम स्कीम बनती है। ऑन the whole और अंतिम में Toru Dutt Our Casuarina Tree is one of the great achievement of Toru Dutt कि जो Toru Dutt की ये पोइम है अवर Casuarina tree वो Toru Dutt की एक ग्रेट अचीवमेंट है, एक ग्रेट उपलब्धि है। इसके बाद अब हम देखेंगे subject matter of the poem यानी कि समरी और यही जो समरी है वो आपको स्टैंजा को जब हम एक्सप्लेन करते हैं उसमें भी हेल्पफुल होगी। तो जो हमने इंट्रोडक्शन देखी है उसे आप रेफरेंस लिख सकते हो और जब आप स्टैंजा लिखते हो, यानी कि स्टैंजा की जब एक्सप्लेनेशन करते हो तो आपको क्या है कि इस समरी के थ्रू आप उसकी एक्सप्लेनेशन कर सकते हो। इसके अलावा एक और वीडियो बनाई जाएगी जिसमें आपको ये बताया जाएगा कि इस पोइम में कौन कौन से लिटरेरी टर्म्स यूज़ किए गए हैं, जिससे आप स्टैंजा के लास्ट में जो थर्ड पॉइंट बनता है क्रिटिकल नोट, उसमें आप उसके बारे में लिख सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं summary. The poem began with the description of the tree कि ये जो पोइम है उसकी स्टार्टिंग होती है ट्री के डिस्क्रिप्शन से, यानी कि ट्री के बारे में बताया जाता है। The poet says that poet कहती है the creeper यानी कि जो वो ट्री की क्रीपर है has wooled itself round the rugged trunk of the Casuarina tree like a huge python कि ये जो ट्री है इसके ऊपर एक टहनी है जो कि Casuarina tree को चारों तरफ से यानी कि राउंड घेर कर रखा हुआ है और इसी क्रीपर के कारण क्या है कि जो ट्री का ट्रंक है यानी कि जो तना है वो रग्ड हो चुका है और ऐसा लगता है जैसे कि एक विशाल अजगर हो। The creeper has itself the deep mark on the trunk of the tree कि ये जो क्रीपर है, ये जो टहनी है, इसने क्या है कि उस ट्री के जो ट्रंक है उसके तने पर डीप मार्क्स यानी कि निशान, गहरे निशान छोड़ दिए हैं। The tree is so strong that it bear the tight hold of the creeper और ये जो ट्री है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है क्योंकि इसने सहन कर रखा है उस क्रीपर की टाइट होल्ड को।
The tree is described as being gallant, uh, gallant and possibly brave as very few trees could survive in the strange hold of this creeper. कि ये जो ट्री है ये बहुत ज़्यादा ब्रेव है, विशाल है, जिसने क्रीपर की इतनी टाइट होल्ड को क्या है कि सहन कर रखा है और जीवित है। अदरवाइज जो दूसरे ट्री है वो इस तरीके से नहीं रह सकते हैं, यानी कि वो सहन नहीं कर सकते हैं इतनी टाइट होल्ड को। The poet then goes on to describe the life that, ये वाली लाइन आप मत लिखना। इसके बाद हम देख लेते हैं। The tree is metaphorically said as a giant due to its huge size, strength and boldness. कि ये जो ट्री है इसे मेटाफोरिकली यूज़ किया गया है, कहा गया है कि ये एक जायंट है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा विशाल है साइज में, इसकी बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है और बोल्ड है, यानी कि इसने क्रीपर की इतनी टाइट होल्ड को क्या है सहन कर रखा है। The Casuarina tree is covered with creeper which bears red crimson flower which appear as though the tree is wearing a colorful scarf. और ये जो ट्री है इसकी जो भी टहनियाँ हैं वहाँ पर रेड कलर के क्या है फ्लावर्स लगे हुए हैं, और ये जो फ्लावर्स हैं देखने में ऐसा लगता है जैसे कि ट्री ने एक कलरफुल स्कार्फ पहना हुआ हो। ऑफन एट नाइट, और लास्ट में यानी कि नाइट को रात में, the garden echo and it seems to be jubilant and the song has no end. रात को क्या होता है कि ये जो ट्री है यहाँ से क्या है कि एक ब्यूटीफुल सॉन्ग की आवाज़ें सुनाई देती है, और ये जो सॉन्ग है ये ऐसा लगता है कि कभी भी ख़त्म नहीं होगा। तो इतनी जो समरी है वो आपकी फर्स्ट स्टैंजा की एक्सप्लेनेशन बनती है। सेकंड स्टैंजा की एक्सप्लेनेशन आप कर सकते हो। इट कंटिन्यू टिल डॉन, कि ये जो सॉन्ग है ये सुबह तक चलता रहता है। डॉन का मीन्स होता है सूर्योदय, जब भोर का टाइम होता है, यानी कि जब सूर्य निकलना शुरू होता है। At dawn when the poetess open her window, और सुबह जैसे ही पोइट्रेस यानी कि जो कवित्री है Toru Dutt है वो अपने घर की विंडो को खोलती है, she is delighted to see the Casuarina tree. तो जैसे ही वो अपने रूम की विंडो को खोलती है तो उनके घर के बाहर जो गार्डन है वहाँ पर कज़ना ट्री लगा हुआ है, जिसे देखकर Toru Dutt है जो वो बहुत ज़्यादा डिलाइटेड, दैट मीन्स खुश हो जाती है। मोस्टली इन विंटर, ज़्यादातर सर्दियों में, a grey baboon is sitting at the top most branch of the tree. यहाँ पर जो Toru Dutt है वो कहती है कि ज़्यादातर सर्दियों में एक ग्रे ग्रे कलर का बैबून, दैट मीन्स लंगूर, यानी कि ये जो पेड़ की सबसे जो ऊंची टॉप मोस्ट ब्रांच है, शाखा है, उसके ऊपर बैठा होता है, लाइक ए स्टैचू, एक स्टैचू के रूप में, एंड सीइंग द सनराइज, और ये सूरज को उगते हुए देखता है। विद हर यंगर वंस, और इसके साथ ही इस पेड़ पर जो बैबून है, ग्रे बैबून है, उसके छोटे बच्चे भी बैठे हुए होते हैं। The little monkey leaping and playing in the tree barks, and इसके साथ ही जो छोटे छोटे मंकीज, इनके जो बच्चे हैं ग्रे बैबून के, वो लीप यानी कि उछल कूद रहे होते हैं, प्लेइंग यानी खेल रहे होते हैं, ट्रीज बर्क यानी कि ट्रीज की शाखाओं पर।
The tree shadow of the tree appear to fall on the huge water tank. इसके साथ ही इस पेड़ की जो शेडो है वो ह्यूज टैंक, वाटर टैंक है, उसके ऊपर पड़ रही होती है। Toru Dutt says that, Toru Dutt कहती है, it is not because of his majestic appearance of the Casuarina tree that is dear to her heart and soul. कि जो Toru Dutt है वो कहती है कि ये ट्री है जो वो मेरे हार्ट, मेरी जो आत्मा है उसको इसलिए प्रिय नहीं है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा विशाल है, सुंदर है, बल्कि ये मुझे इसलिए प्रिय है but also that she along with her elder brother and sister spent happy moments under it, कि उनके जो ब्रदर और सिस्टर थे उन्होंने इस ट्री के नीचे बहुत अच्छा समय बिताया है। They play under the tree, वो इस पेड़ के नीचे खेला करती थी अपने ब्रदर एंड सिस्टर के साथ। Toru Dutt has brought out the theme of nature as something that share feeling with humans that lighten the burden of the heart. तो जो Toru Dutt है उन्होंने अपनी जो फीलिंग है उसे शेयर किया है इस नेचर को थीम बनाकर, और उन्होंने अपने मन में जो अपने ब्रदर एंड सिस्टर का लव है उसे भी एक्सप्रेस किया है। The poet continue with the description of how strong the image of the tree is. यहाँ पर जो Toru Dutt यानी कि ये जो पोइम है वो कंटिन्यू है, इसके साथ ही ये डिस्क्रिप्शन दी गई है कि ये जो ट्री है वो कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। Even when in land far away, even जो Toru Dutt है वो जब कलकत्ता से बाहर थी, यानी कि जब अपने घर से दूर थी, even in France and Italy, जब वो फ्रांस और इटली में थी, वेयर the Toru Dutt study, जहाँ पर उन्होंने अपनी स्टडी की है, she can hear the tree laments, तो वहाँ पर भी वो उस ट्री का जो सॉन्ग है, दुख, लैमेंट का मीन्स होता है दुख भरा सॉन्ग, तो उसे वो सुन सकती थी। The poet wishes to concert the, ये लाइन आप भले ही मत लिखना, इसके बाद अगर आप सीधा लिखना चाहो तो the poet wishes to consider the tree memory and importance for the sake of those who are now dead and look ahead of her own death, hoping that the tree is spared obscurity. यहाँ पर जो Toru Dutt है उनका मीन्स है कि जो Toru Dutt है वो विश करती है कि ये जो ट्री है वो हमेशा अमर रहे, जिसके कारण जो इस ट्री के साथ उनके ब्रदर एंड सिस्टर की जो यादें जुड़ी हुई हैं, जिनकी अब डेथ हो चुकी है, वो हमेशा अमर रहे। She immortalize the tree through this poem like, यानी कि जो Toru Dutt है वो क्या है कि इस पोएम यानी कि ये जो ट्री है इसे भी इमोर्टलाइज अमर करना चाहती है अपनी पोएम के थ्रू, जैसा कि वर्ड्सवर्थ ने किया था। उन्होंने भी एक पोएम लिखी थी जिसके थ्रू उन्होंने अपने यानी कि उन ट्रीज़, कुछ ट्रीज़ के बारे में उन्होंने पोएम लिखी थी you tree ब्रॉन्डेल की, जिससे क्या है कि उन्होंने उसे अमर बनाया था। तो जो Toru Dutt है वो भी यही सोचती है कि अगर मैं Casuarina tree के बारे में पोएम लिखूंगी तो ये जो ट्री है ये भी हमेशा अमर रहेगा। She says, वो कहती है, may love defend tree from oblivion curse, कि शायद मेरा जो प्यार है वही डिफेंड यानी बचा सकता है इस ट्री को ओब्लिवन कर्स, यानी कि ओब्लिवन कर्स का मीन्स होता है कि हर चीज़ का इस संसार में अंत हो जाता है, जब इंसान का अंत हो जाता है तब थोड़ा टाइम बाद उसे भुला दिया जाता है, यानी कि इंसान भूलने लग जाता है। तो जो Toru Dutt है वो चाहती है कि ये जो Casuarina tree है इसे हर कोई हमेशा हमेशा याद रखे और इसी कारण जो Toru Dutt है उन्होंने ये पोइम लिखी है। She want to make the tree immortal, वो इस ट्री को इमोर्टल अमर बनाए रखना चाहती है। And she had really made this tree immortal by writing this poem in its honour. और इसी कारण जो Toru Dutt है उन्होंने ये पोइट्री लिखी थी इस ट्री के बारे में, जिससे कि ये जो ट्री है वो इमोर्टल बन चुका है। That means कि आज भी हम इस पोइम के बारे में पढ़ रहे हैं और इस पोइम में वही Casuarina tree के बारे में बताया गया है। And she save the tree from oblivion curse from being forgotten completely. तो यहाँ पर जो Toru Dutt है उन्होंने इस ट्री को बचा लिया है ओब्लिवन कर्स से। ओब्लिवन कर्स क्या होता है कि अगर हम किसी चीज़ को कम्प्लीटली फॉरगॉटन यानी कि भूल जाते हैं। सो होपफुली आपको ये जो पोइम है वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। So thank you friends for watching my video. Thank you.